अगर आप Udemy के courses को free में लेना चाते हो तो इस video को enter जरूर देखना क्योंकि यहाँ पर एक या दो नहीं 61 courses आप लोगों को बिल्कुल free of cost देने वाला हो यह सभी courses एक coupon code की help से free होते हैं जो कि इनके साथ लगकर इनको free बना देते हैं एक limited time के लिए अगर सच में आप इन course को certificates के साथ free of cost लेना चाहें तो चैनल को जरूर subscribe कर लेना क्योंकि अगर आप वीडियो को late देखोगे तो आपका coupon code expired हो जाएगा और अगर आपका coupon expired हो गया तो फिर आप course को free नहीं ले पाऊगे तो course free लेने के लिए बहुत ज्यादा important है कि आप लोग चैनल को subscribe करके रखें तो चलिए स्टार्ट करते हमारा आज का वीडियो जिसमें जानेंगे कौन-कौन से course है और किस तरीके से आपको certificate यहां पर लेना होता है पहला course python के थुरू अगर आप data science सुखना चाहते हैं तो उसके पर course आपको मिल जाएगा course का market price 799 है जो कि अभी चार दिनों तो का आपको free में मिलेगा course का coupon code यह रहा अब बात कर लेते हैं कि आपको coupon code को apply कैसे कर रहे हैं जो कि बहुत simple रहेगा आपको यहां पर दिया गया number ध्यान रखना है जो कि यह number one वीडियो के description में जाना वहां पर आपको numbers मिलेंगे one two three four ऐसे करके पूरे 61 तक आपको जो भी course अच्छा लगे उसका number देखो description में जाओ वहां पर उस number के सामने जो link होगा bit.ly का blue color में आपको बस उस link पर click करना है जैसे link पर click करोगे course automatic free हो जाएगा coupon code apply हो जाएगा जब course free दिख जाए enroll नाओ पर click कर देना second course आपका python के उपड़ी रहेगा जिसके अंदर आपको स्के mcq और अगला questions है देखने के लिए मिलेंगे 34 मिनट का course है मेनत enroll कर लिया है आप भी enroll कर सकते है link description में आपको मिल जाएगा जहां पर आप free manual कर पाएगे साती साथ आपको कुछ ऐसा certificate भी मिल जाएगा और कुछ ऐसी और certificates लेते रहने के लिए आप लोग चैनल को जरूर subscribe करें जिसके आपको आने वाली वीडियो के भी courses free of course मिल पाएग और अगर आप मुझसे connector रहना चाते है WhatsApp, Facebook, Instagram पर message कर सकते हो link description में आपको मिल जाएगे third course आपको यहाँ पर AWS की तरफ से एक practice test का course मिल जाएगा तो practice test में ध्यान रहें आपको certificate नहीं मिलते तो अगर आप किसी भी course में सिर्फ यह सोचकर enroll कर रहे हो कि आपको यहाँ पर certificate मिलेगा तो एक बात का ध्यान रखना हर course में आपको certificate नहीं मिलता फिर्फ कुछ courses में आपको certificate मिल पाता है fourth course आपका email marketing का latest course आपको मिल जाएगा 2023 का latest course रहेगा यह वाला next course social media marketing जोग पर course देखना चाते हो तो इसका भी latest course आ चुका है आप लोग यहाँ पर enroll कर सकते हैं next course Google Ads का भी यहाँ पर आप लोगों को latest course जो है देखने के लिए मिल जाएगा तो आप यहाँ पर आकर enroll कर सकते हैं 7th course Google Analytics Certification का जो इक्जाम होता है तो उसके regarding गर आपको preparation करनी है तो आप लोग इस course की help ले सकते हैं 8th course आपका dev webs के tools जो होते हैं वहाँ पर बताए जाएगे दो-चार दिन पहले जो वीडियो आया था उसमें भी यह course में दे रिखा था तो अगर कभी आपसे course मुश्य हो जाए तो आप लोग 15 दिन तक regular वीडियो देख लेना आपको definitely course वीडियो के तुरू मिल जाएगा यह भी आपका web development में काम आता है तो पहले आपको HTML सीखनी है CSS and then JavaScript तीनों को कर लेते हैं तो आप एक web developer बन जाएंगी 12th course react.js करेगा तो आजकल react.js बहुत ज़्यादा popular है trend भी कर रहा है तो आप लोग उसको सीख सकते हैं web development के लिए next course modern JavaScript अगर आप सीखना चाहें वो सीख सकते हैं react.js के लिए next course Amazon FBA का आपको देखने के लिए मिलेगा जो की e-commerce और business models में आपको help करेगा 15th course Amazon automation का course रहेगा 2022 का वर्जिन है next course reverse engineering का course आपको मिल जाएगा जो भी लोग ethical hacking या network security चुछना चाहते हैं आप लोग इस course को ले सकते हैं 17th course आपको देखने के लिए मिलेगा जो की powerpoint के ओपर देखने के लिए मिल जाएगा 18th course media training का रहेगा जो भी लोग media में काम करने वाले वो लोग इस course को ले सकते हैं next course 19th नमबर पर है यह भी आपका media training को पर मिल जाएगा जो भी लोग PR में काम करते हैं उनके लिए course helpful रहने वाला है next course again media training का course मिल जाएगा आप लोगों के लिए next course की तरफ चल रहे हम लोग 21 नमबर पर कोर्स नमबर उपर दिखी रहा होगा college admissions के लिए इंटर्वीव में आप लोग यहाँ से प्रिपेर कर सकते हो फुरा course आपको दिख जाएगा next course इंडियो production का मिलेगा आप लोगों के लि next course public speaking का मिल जाएगा 24th नमबर पे उसारे course आपको personality develop करने में help करेंगी 25th नमबर पे TED Talks का course मिल जाएगा next public speaking का ही course है again 26th नमबर पे next course communication skills को पर course मिल जाएगा 27th नमबर पे course आपको दिख रहा होगा next course body language को पर आपको course मिल जाएगा जो कि आपके interview और personality के लिए बहुत ज़ 29th नमबर पे crisis management का course आपको मिल जाएगा तो वो आप यहाँ पे सेख सकते हो next course salary negotiations का course है जोगी career development में आपको help करेगा 31 नमबर पे again public speaking का course है 32 नमबर पे artificial intelligence के आप लोग डिजीटल मार्केटिंग सीच सकते हो next course आपको यहाँ पे viral marketing का मिल जाएगा 34th course video marketing का है तो अगर आप YouTube ads वगरा run करवाना चाहते हो तो वह आप इस course की कर पाऊगे next course 35 नमबर पे video creation का course मिलेगा तो अगर आप video creator हो तो आप लोग इस course को जरूर कर लेना आपसी बहुत ज़दा help हो जाएगी next course signal processing का मिलेगा तो अगर आप AI की help से noise cancellation सीखना चाहते हो त next course artificial intelligence का आपको मिलेगा web designing की help से next course यहाँ पे viral YouTube marketing सीख सकते हो यहाँ पे next course 39 नमबर पे AI की help से content generate करना सीख सकते हो next course virginity medicines का course मिल जाएगा आप लोगों के लिए next course Elementor का मिल जाएगा तो Elementor और WordPress दोनों का combined course है इसकी help से आप लोग बिना coding के website बना सकते हो कब मैंने आपको दोनों तरीके बता दियें अगर आप coding के साथ website बनाना चाहते हो वह कर सकते हो without coding की करना चाहते हो वह भी कर सकते हो next course TikTok marketing का आपको मिल जाएगा 42 नमबर पे course रहेगा 43 नमबर पे minimal lifestyle का course आपको मिल जाएगा next course persuasion का मिल जाएगा यूक्या आपको business communication में help करेगा 45 नमबर पे पब्लिक speaking का एक course है next course conference call में कैज़े प्रिजन्ट करना है वह आप यहाँ देशीच सकते हैं next public relations का course मिल जाएगा यानि PR का course है next course find your passion का course है तो अगर आप career change करने का सोच रहें तो आप यहाँ पर कर सकते हैं next course sales skills की आप training करना चाहते हैं तो यहाँ पर कर पाएंगे next course मिज़े ट्रेनिंग का 51 नमबर पे 52 नमबर पे Google Drive का course है कौल्ट्री फार्मिंग का कोर्स है 54 नमबर पे पर्सुएशन का कोर्स रहेगा 55 नमबर पे वर्टेनिटी मैडिसीन का कोर्स है next course again poultry farming का कोर्स है next course again आपका एक दूसरे author के थूरू यहाँ पे poultry farming का कोर्स मिल जाएगा अगले कोर्स के तरह चल रहे हैं जो कि Microsoft Azure का एक प्रैक्टिस चैस्ट रहेगा साथी साथ आपको है पूरा complete course भी देखने के लिए मिल जाएगा अब यह वाले course आपके हिंदी में रहेंगे तीन course रहने वाले Linux command line का यह course हिंदी में रहेगा अब एक्र श्रीम करेंग का रहेगा तो इसको भी सीखसकते हों और जो आज का आखरी कोस जावा सीप्रिप्ट का खाये नापको मिल जाएगा दो सब्सक्राइब करके बेल एकन प्रेस कर लो ताकि आपको आपको नेक्स वीडियो में तब तक के लिए सबी लोगों को टाटा बाइबाइब टेक कियर